मेट्रो सिटीज़ में हम कई बार देखते हैं कि ट्रैफिक के कारण Ambulance भी ट्रैफिक में फंस जाती है। कुछ लोग ट्रैफिक के कारण साइड नहीं दे पाते और कुछ लोग जानबूझकर साइड नहीं देते हैं। ऐसे लोगों के खिलाफ अब सख्त कार्रवाई की जाएगी। अगर Ambulance का रास्ता रोका, Ambulance को साइड नहीं दी तो आपका चालान कट सकता है और दस हज़ार की पेनल्टी आप पर लग सकती है। इतना ही नहीं, अगर आपके आसपास आगे पीछे Ambulance है और आपने ज़बरदस्ती की हॉकिंग की है Ambulance के आसपास, तो फिर एक हज़ार रुपये की पेनल्टी आपको देनी पड़ सकती है। ये नया रूल लागू किया है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। कई बार देखा गया है कि Ambulance को लोग साइड नहीं देते हैं। इंसान जो उस Ambulance में है, जिसे जल्द से जल्द हॉस्पिटल पहुंचना है क्योंकि उसके पास वक्त नहीं है, उसके लिए एक एक सेकंड बहुत कीमती है। ऐसे में जब लोग रास्ता नहीं छोड़ते हैं तो उन लोगों पर ये पेनल्टी इम्पोज की जाएगी। तमिलनाडु सरकार ने Ambulance के रूल्स को लेकर ये नई घोषणा की है। अब इस तरह की घोषणा की चर्चा सभी तरफ है। कई दूसरे स्टेट्स भी है जो इस तरह की पेनल्टी लगाने के बारे में विचार कर रहे हैं। मेट्रो सिटीज़ में ट्रैफिक का हाल बहुत बुरा है, चाहे लोकल ट्रेन्स हो चाहे मेट्रो ट्रेन्स हो, लेकिन बावजूद उसके सड़कों पर ये ट्रैफिक कम ही नहीं हो रहा है और ऐसे में Ambulance अटक जाती है और इस तरह की पेनल्टी इसी कारण लगाई गई है। आपको क्या लगता है, बाकी स्टेट्स को भी इस तरह की पेनल्टी लागू करनी चाहिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर शेयर करें।